नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SSC maker के यूट्यूब Channel पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम सामान्य विज्ञान से रिलेटेड इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चन डिटेल में डिस्कशन करेंगे। यह सामान्य विज्ञान की सीरीज का पार्ट 120 है, जो कि आने वाले railway NTPC group D, SSC CGL, CHSL bank आदि एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। यह क्वेश्चन विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार पूछे गए तथा बार बार रिपीट होते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर एक, लहसुन की गंध का कारण होता है। दोस्तों लहसुन यानी गार्लिक। दोस्तों गार्लिक की जो गंध होती है, तीक्ष्ण गंध, उसका कारण होता है सल्फर यौगिक। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों गार्लिक की तीक्ष्ण गंध का कारण सल्फर कंपाउंड होता है। इसके अलावा प्याज, सरसों के तेल इत्यादि में भी सल्फर यौगिक पाया जाता है। लहसुन के तेल में ऑक्सीजन का अभाव होता है तथा इसमें सल्फर की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दो, पानी को ब्लीचिंग पाउडर में मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? दोस्तों पानी को ब्लीचिंग पाउडर में मिलाने से दोस्तों क्लोरीन गैस निकलती है, यानी ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों पानी को ब्लीचिंग पाउडर में मिलाने पर क्लोरीन गैस निकलती है। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो दोस्तों आप बताएंगे ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र होता है दोस्तों C A O C L two. क्या दोस्तों C A O C L two इसका रासायनिक सूत्र होता है। दोस्तों इसे कैल्शियम हाइपोक्लोराइट भी कहते हैं। यह एक अकार्बनिक यौगिक होता है। दोस्तों इसका इस्तेमाल क्लोरीन गैस तथा क्लोरोफॉर्म बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित में से किसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन प्रयोग नहीं होता? तो दोस्तों निम्नलिखित में से क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सी एफ सी का प्रयोग दोस्तों मिक्सर और चक्की में नहीं होता, जबकि दोस्तों पैकिंग सामग्री, एयर कंडीशनर तथा रेफ्रिजरेटर में दोस्तों सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चार, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है यकृत यानी लीवर। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं लीवर यानी यकृत के बारे में। लीवर यह शरीर की सबसे बड़ी ग्लैंड यानी ग्रंथि होती है। दोस्तों इसका आकार जो होता है वह 15 से लेकर 22 सेंटीमीटर होता है तथा इसका जो वजन होता है वह लगभग डेढ़ के जी होता है। कितना होता है? लगभग डेढ़ किलोग्राम होता है। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी होती है, तो आप बताएंगे थायराइड ग्रंथि। यह मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पाँच, किलोसिस रोग किस विटामिन की कमी से होता है? दोस्तों किलोसिस नामक रोग यह विटामिन बी टू की कमी से होने वाला रोग है, यानी ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं विटामिन बी टू के बारे में। पहला क्वेश्चन बनता है कि विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या होगा? दोस्तों विटामिन बी टू का रासायनिक नाम होता है राइबोफ्लेविन। क्या दोस्तों? राइबोफ्लेविन विटामिन बी टू का रासायनिक नाम होता है। विटामिन बी टू की कमी से किलोसिस नामक रोग होता है। विटामिन बी टू का स्रोत होता है पनीर, मांस तथा हरी सब्जियां इत्यादि। दोस्तों बात करते हैं विटामिन बी वन के बारे में। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या होगा? तो दोस्तों विटामिन बी वन का रासायनिक नाम होता है थायमिन। क्या दोस्तों? थायमिन इसका रासायनिक नाम होता है। दोस्तों विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है तथा विटामिन बी वन का स्रोत होता है अनाज, सोयाबीन तथा दूध इत्यादि। दोस्तों बात करते हैं विटामिन बी थ्री के बारे में। विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या होता है तो आप बताएंगे दोस्तों विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम होता है नियासिन। क्या दोस्तों? नियासिन इसका रासायनिक नाम होता है। और दोस्तों विटामिन बी थ्री की कमी से पेलाग्रा नामक रोग होता है। दोस्तों बात करते हैं विटामिन ए के बारे में। दोस्तों विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल तथा इसके कमी से रतौंधी नामक रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर छः, निम्न में से कौन सी एक वास्तविक मछली है? दोस्तों निम्नलिखित में से डॉग फिश यह एक वास्तविक मछली होती है। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं स्कॉलिडोन के बारे में। दोस्तों स्कॉलिडोन इसे डॉग फिश कहते हैं, जो कि दोस्तों एक कार्टिलेजिनियस फिश होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सात, निम्न में से उड़ने वाला स्तनपायी है। दोस्तों निम्नलिखित में से उड़ने वाला स्तनपायी यानी मेमल होता है चमगादड़ यानी बैट। दोस्तों बैट जो होता है यह एकमात्र उड़ने वाला स्तनपायी यानी मैमल होता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन से इम्पोर्टेंट फैक्ट के बारे में। चमगादड़ यानी बैट यह आकाश में उड़ने वाला एकमात्र स्तनधारी प्राणी है। यह पक्षी वर्ग में नहीं आता। यह दोस्तों एकमात्र ऐसा स्तनधारी है जो कि उड़ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर आठ, निम्नलिखित में से कौन सा एक कपि नहीं है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से लंगूर यह एक कपि नहीं है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों लंगूर यह कपि नहीं होता। दोस्तों लंगूर जो होता है यह वानर वर्ग में आता है। किसमें आता है? यह वानर वर्ग में आता है। दोस्तों निम्नलिखित में से गिबन, गोरिल्ला तथा ओरंग उटान यह दोस्तों कपि वर्ग में आते हैं, जबकि लंगूर जो होता है यह वानर वर्ग में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर नौ, पौधों के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? दोस्तों निम्नलिखित में से पौधे के तने भाग से हल्दी प्राप्त होती है, यानी ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों हल्दी यानी टर्मरिक यह पौधों के तने से प्राप्त होती है। दोस्तों पौधे के तने भाग से हल्दी यानी टर्मरिक प्राप्त किया जाता है। हल्दी एक रूपांतरित तने का एक प्रकार होता है। दोस्तों हल्दी का पौधा जो होता है यह बहुवर्षीय शाकीय पौधा होता है। इसका वनस्पतिक नाम क्या होता है? तो दोस्तों आप बताएंगे। हल्दी के पौधे का वनस्पतिक नाम दोस्तों होता है कुरकुमा लोंगा। क्या दोस्तों? कुरकुमा लोंगा इसका वनस्पतिक नाम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दस, कॉर्क निम्नलिखित में से किस पेड़ से प्राप्त होता है? दोस्तों कॉर्क यह निम्नलिखित में से क्वेकर्स नामक पेड़ से प्राप्त होता है, यानी ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर ग्यारह, मशरूम क्या है? दोस्तों मशरूम यह एक कवक यानी फंगस होता है। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों मशरूम एक कवक होता है जिसका फल हम खाद्य पदार्थ के रूप में सब्जी बनाने में उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर बारह, मनुष्य शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? दोस्तों मनुष्य के शरीर में पसलियों के जोड़े होते हैं बारह, यानी ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों मनुष्य के शरीर में रिब्स यानी पसलियों के जोड़े होते हैं बारह, यानी इनकी कुल संख्या दोस्तों होती है चौबीस। कितनी होती है? इनकी कुल संख्या चौबीस होती है। दोस्तों पसलियाँ आपस में मिलकर एक बेलनाकार पिंजरा बनाती हैं जिसमें दोस्तों दिल तथा जो फेफड़े होते हैं वह सुरक्षित रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तेरह, निम्नलिखित में से कौन सी गैस रंगहीन एवं गंधहीन नहीं है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से क्लोरीन यह दोस्तों रंगहीन एवं गंधहीन नहीं होती। ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों ऑक्सीजन, नाइट्रोजन एवं हाइड्रोजन यह तीनों ही गैसें रंगहीन एवं गंधहीन होती हैं, जबकि दोस्तों क्लोरीन जो होता है यह दोस्तों तीक्ष्ण गंध वाली हरे तथा पीले रंग की एक गैस होती है। दोस्तों इस गैस के हरे एवं पीले रंग के कारण इसका नाम क्लोरीन रखा गया। इसका इस्तेमाल ब्लीचिंग पाउडर बनाने में तथा पेयजल के शुद्धिकरण करने में तथा कीटनाशक के रूप में तथा मस्टर्ड गैस के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चौदह, जीवन की मूलभूत इकाई क्या होती है? दोस्तों जीवन की मूलभूत इकाई होती है कोशिका यानी सेल। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई होती है, यह जीव की संरचना में भाग लेती है। इसमें दोस्तों जीव द्रव्य पाया जाता है तथा यह प्लाज्मा झिल्ली अथवा कोशिका झिल्ली से घिरी रहती है। दोस्तों मानव में सबसे बड़ी कोशिका जो होती है वह तंत्रिका कोशिका होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पंद्रह, निम्न में से कौन सी धातु पीतल, कांस्य तथा जर्मन सिल्वर इन सभी में उभय घटक के रूप में पाई जाती है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से कॉपर यानी तांबा, यह दोस्तों पीतल, कांस्य तथा जर्मन सिल्वर इन सभी में उभय घटक के रूप में पाई जाती है, यानी ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। प्रश्न नंबर सोलह, अमोनियम सल्फेट उर्वरकों के निर्माण में निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक मात्रा में प्रयुक्त होता है? तो दोस्तों आप बताएंगे जिप्सम। यह दोस्तों अमोनियम सल्फेट उर्वरकों के निर्माण में सर्वाधिक मात्रा में प्रयुक्त होता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों जबकि नाइट्रोजनी उर्वरकों के निर्माण में अमोनियम नाइट्रेट का उपयोग किया जाता है, जबकि दोस्तों फास्फेट उर्वरकों के निर्माण में फास्फेट ट्रिपल सुपर फास्फेट आदि का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सत्रह, किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? तो दोस्तों आप बताएंगे विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक रोग हो जाता है, यानी ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है? तो आप बताएंगे विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर अठारह, सूखी बर्फ यानी ड्राई आइस क्या होती है? तो दोस्तों ड्राई आइस यह कार्बन डाइऑक्साइड होती है। क्या होती है? यह कार्बन डाइऑक्साइड होती है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ यानी ड्राई आइस क्यों कहा जाता है? क्योंकि दोस्तों सामान्य बर्फ की तरह यह ठोस से सीधा द्रव में परिवर्तित नहीं होती। क्या होता है दोस्तों? यह 78.7 डिग्री सेल्सियस पे, कब दोस्तों? 78.7 डिग्री सेल्सियस पे यह ठोस से सीधा गैस में परिवर्तित हो जाती है, इसलिए इसको शुष्क बर्फ यानी ड्राई आइस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर उन्नीस, वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या अपरिवर्तित रहता है? तो दोस्तों वस्तु की मात्रा बदलने पर वस्तु का घनत्व यानी डेंसिटी जो होता है वह अपरिवर्तित रहता है, यानी ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों वस्तु की मात्रा बदलने पर भी वस्तु का जो घनत्व होता है वह अपरिवर्तित रहता है। दोस्तों घनत्व यानी डेंसिटी क्या होता है? तो आप बताएंगे डेंसिटी भौतिकी में किसी पदार्थ के इकाई आयतन में निहित द्रव्यमान को उस पदार्थ का घनत्व कहते हैं। दोस्तों इसे पी या डी के रूप में प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर बीस, दोस्तों आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न, केल्विन मान से मानव शरीर का सामान्य ताप होता है दोस्तों कितना होता है? तो आप बताएंगे केल्विन मान से मानव शरीर का जो सामान्य ताप होता है वह तीन सौ दस केल्विन होता है। कितना दोस्तों? तीन सौ दस केल्विन होता है, यानी ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों आज की वीडियो का होमवर्क आप सभी के लिए प्रश्न है दोस्तों, एक सौ छह तत्व की खोज किसने की थी? तो दोस्तों आप सभी इसका जवाब कमेंट सेक्शन में बताएंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है, वीडियो आपको समझ में आई हो, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो की पीडीएफ आप SSC maker Telegram channel से प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।